ओम शांति। मेरे शरीर का नाम bk सुमन और इस ईश्वरीय जीवन में 20 साल हो गए हैं। 20 साल से समर्पित रूप से बाबा के घर में सेवा कर रही हूँ। आज मैं अपने जीवन का प्रैक्टिकल अनुभव सामने रखने जा रही हूँ। जब बाबा के बने, बाबा के बनने से पहले मेरे जीवन में किसी भी प्रकार का परमात्मा के प्रति, भगवान के प्रति जैसे एक आस्था होती है या भगवान को खोजना या भगवान के प्रति बहुत भक्ति पूजा पाठ करना, ऐसा एक मन में कोई चाह नहीं थी। मैं अपने जीवन में ऐसा महसूस करती थी कि मेरे जीवन में कोई भी दुख नहीं है। भरपूर परिवार था लौकिक जीवन में, माता पिता, भाई बहन, अपने भाई बहनों में सबसे छोटी थी पूरे परिवार में, सबका प्यार, पालना, इसी पालना इसी प्यार के साथ मैं अपने जीवन में कभी भी पूजा पाठ या भक्ति, व्रत, नेम, मंदिर जाना, ये एक शौक से करती थी। जैसे बड़ी बहन जा रही है, मंदिर जा रही है तो शौक से जाती थी, जैसे किसी की आस्था होती है तो उस शौक से जाती थी। लेकिन जब मैं पढ़ाई पूरी की और पढ़ाई पूरी करने के बाद यही होता है घर परिवार में कि पढ़ाई पूरी करने के बाद नौकरी करेंगे या शादी करेंगे, अपना घर बसाएंगे। तो मैं यही सोचती थी कि शायद मेरे जीवन में भी ऐसा ही कुछ होगा, नौकरी करना, शादी करना, बच्चे पैदा करना, ये सब चीज़ें। लेकिन कभी-कभी मन में एक संकल्प आता था, क्या अलग सी कोई लाइफ नहीं होती है?
ये सब तो कर रहे हैं, बाकी दुनिया में भी और लड़कियां भी करती है, जॉब करती हैं, शादी करती हैं, गृहस्थ बसाती हैं। लेकिन मैं भी ऐसा सोचती थी कभी-कभी कि कुछ अलग सी लाइफ हो, तो ऐसे मन में। लेकिन फिर भी ये लगता था कि पता नहीं ऐसा अलग जीवन जी पाएंगे कि नहीं जी पाएंगे, शायद यही करना होता होगा, तो उसी हिसाब से चलते रहते थे। लेकिन जब हमारे घर में मेरे ब्रदर की शादी हुई और भाभी जी आई घर में, तो जब वो घर पे आए तो वैसे बचपन से ही अपने माताजी के साथ एक लगाव था बहुत, लौकिक मदर के साथ। छोटी सी थी तो जहाँ भी उन्होंने जाना उनके साथ जाना। सुबह सुबह उठ कर के भी, जैसे गांव में होता है पशुओं के पास सुबह सुबह उठ के जाना, तो उनका पल्लू पकड़ के उनके साथ साथ चलती रहती थी। तो उनके साथ इतना लगाव था, उस लगाव के कारण कई बार स्कूल भी मिस कर जाती थी। लेकिन जब भाभी जी घर पे आए तो उन्होंने भी इतना प्यार दिया और वो मुझे अपने साथ, जहाँ वो जॉब करते थे, अपने साथ लेकर गए कि मैं ही इन्हें पढ़ाऊँगी, अपने साथ रखूँगी। तो उनके साथ रही। छोटी सी थी, अभी तीसरी क्लास में ही पढ़ती थी, तब से ही उनके साथ मैं थी, पढ़ रही थी। और उन्होंने जैसे एक अपनी बच्ची की पालना करती है, जैसे मेरी बेटी, इस तरह से वो पालना करते थे। कई बार पिताजी कहा भी करते थे कि उनके दो बच्चे थे, पोते थे, तो वो चाहना रखते थे कि मुझे एक पोती चाहिए। तो वो कहते थे कि पिताजी आपके और भी बेटे हैं, उनसे आपको पोती हो जाएगी, लेकिन मुझे ज़रूरत नहीं है, मुझे बेटी मिल गई है। तो वो मुझे अपनी बेटी के समान इतनी पालना प्यार करते थे। ऐसे ही जब कुछ समय आठ दस साल साथ रहे और फिर एक दिन जब वो जॉब करते हैं, ऑफिस जा रहे थे, रास्ते में चलते चलते उनको बाबा का झंडा दिखाई दिया और मन में इतनी खुशी उनको हुई कि यहाँ तो बाबा का घर है और मुझे सेंटर ज्वाइन करना है, क्योंकि शादी से पहले वो भी सेंटर जाते थे। तो जैसे ही पहले दिन आश्रम पर आए, दिवाली का दिन था, हम सबको लेकर के आए, पूरा परिवार।
तो जब मैं भी पहली बार आश्रम पे आई, उन्होंने कहा कि ऐसे ऐसे आश्रम में वहाँ ज्ञान सुनाया जाता है, परमात्मा का ज्ञान। तो मैं तो पहले ही, मुझे इतनी आस्था नहीं थी परमात्मा के प्रति। मैं सोचती थी कि मुझे भगवान को याद करना ज़रूरत नहीं है, शायद जो दुखी लोग होते हैं वही भगवान को याद करते हैं, ऐसा सोचती थी। फिर जब भाभी जी ने कहा है कि आश्रम जाना है तो जाना है, क्योंकि उनका कहना नहीं टालती थी, इतना प्यार वो पालना मुझे देते थे। तो उनके साथ जब पहली बार बाबा के घर में पहुंची तो आते ही वो बात मुझे याद आई जो मैं कभी-कभी मुझे पहले संकल्प आता था कि क्या हमारे लिए कोई अलग सी लाइफ नहीं होती है, क्या यही करना है, शादी करनी है, नौकरी करनी है, एक अलग जीवन जीने के लिए भी क्या ऐसा ऐसी दुनिया है या ऐसा स्थान है। तो जब पहली बार बाबा के घर में आई, बड़े दीदी जी से मिली और बहनों को देखा, कितना सुंदर ये जीवन है। तो बस एक संकल्प आते ही बाबा के घर में कि अब मुझे शादी नहीं करनी है, अब मुझे कोई फोर्स नहीं कर सकता शादी के लिए। तो एक संकल्प पक्का कर लिया और इतना निश्चय हो गया उसके ऊपर कि अब अगर मुझे कोई बोल भी देगा कि आपको शादी करनी है तो फिर मुझे इतना निश्चय था कि अब मैं नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि मेरे जीवन का लक्ष्य मुझे मिल गया है। बस इतना सा बाबा के घर में जब पहली बार आई तो जब कोर्स शुरू किया तो कोर्स शुरू करने से ज्ञान अभी इतना समझ में नहीं आया था, पूरा कर लिया 7 दिन का कोर्स। और फिर उसके बाद एक दो दिन जैसे आ जाते थे मुरली सुनने के लिए घर से ही, तो भाभी जी कई बार कहते थे कि चलो आश्रम पे चलते हैं आज। तो बीच-बीच में मेरा जैसे मन नहीं होता था कभी आने का, लेकिन वो बोलते थे तो मैं उनको मना भी नहीं कर सकती थी। फिर मैंने एक दिन कह ही दिया कि अगर मेरा आश्रम जाने को मन करेगा तो आपने मुझे रोकना नहीं, और अगर मेरा मन नहीं करेगा तो मुझे बोलना नहीं कुछ भी। तो मेरा अगर जीवन में ये लक्ष्य होगा कि मैंने जाना है तो आपने रोकना नहीं, और अच्छा नहीं लगेगा तो बोलने के लिए जाना नहीं। तो मतलब ये है कि इस तरह का जो बोल मैंने उनको बोला तो उनको अंदर से समझ में आ गया कि इनका जीवन बाबा ने शायद इनका जीवन सेवा के लिए लेना है, लेकिन आज के बाद उन्होंने बाबा के ऊपर सब बात छोड़ दी थी कि नहीं, इनका जीवन जैसा भी है। उसके बाद जैसे मैं सेंटर पे आती रहती थी बीच-बीच में, तो कोर्स पूरा होने के बाद बड़े दीदी जी ने मुझे कहा कि मैंने कहीं जाना है सेवा में और यहाँ आपको कुछ दिन सेंटर पे एक बहन के साथ को रहना है।
तो मुझ मेरे से मना नहीं हुआ और मैंने कहा कि जी दीदी मैं रह लूँगी, जबकि अभी मन नहीं था कि मैं सेंटर में आऊँ, सिर्फ मुझे शौक़ था जॉब का, मुझे जॉब करना था। और उसके बाद जब मैं रहने लगी तो मैं ये कह सकती हूँ कि जब सिर्फ बहन के साथ के लिए सेंटर पे रहना शुरू किया था, वो दिन और आज दिन, वो दिन नहीं आया कि मैं वापस गई, कि अभी ये सोच के कि नहीं बस मुझे तो इतना ही रहना था, अब मैं वापस चली जाऊँ। बाबा के घर में रहना था, रह ली। लेकिन एक बात ज़रूर थी कि अभी ये निश्चय नहीं है कि मैं यहाँ रह क्यों किस लिए रह रही हूँ। जहाँ भगवान का ज्ञान सुनाया जाता है तो क्या सच में ही भगवान यहाँ आता है? क्या ये जो ज्ञान हम सुन रहे हैं, रोज़ मुरली सुन रहे हैं, क्या ये भगवान सुनाता है? भगवान का ज्ञान है ये? ये अभी निश्चय नहीं था। तो फिर मधुबन जाने की बारी आई। जैसे ही मधुबन जाना था, 18 जनवरी का दिन था, तो रिजर्वेशन हुई, सब जाने लगे। तो यहाँ से जाने से पहले मैं बाबा के पास बैठी और दृष्टि लेने के लिए, और मैंने ये कहा कि बाबा अगर सच में आप भगवान हैं और आप इस धरती पर आ चुके हैं, तो मधुबन में अगर मुझे ये अनुभव हो गया कि भगवान आ चुका है मधुबन में, वो आकर के ज्ञान दे रहा है, तो मैं जीवन समर्पित रूप से सेवाएं करूंगी। और अगर मुझे ये अनुभव नहीं हुआ, मुझे महसूस नहीं हुआ कि भगवान आकर के ज्ञान दे रहा है, तो मैं फिर सेंटर से वापस चली जाऊंगी और जो मेरा लक्ष्य है, मैंने जॉब करना है। लेकिन शादी करने का तो अभी भी संकल्प स्टॉप था, वो फिर भी नहीं था कि अब करूंगी जाके, सेवा ज़रूर करूंगी। बस ये संकल्प लेके मैं मधुबन पहुंची बाबा के घर में। 18 जनवरी का दिन आया, बाबा से मिलन का दिन था, पहली बार बाबा से मिलना था। डायमंड हॉल में जैसे सभी लोग एक संकल्प करते हैं कि सबसे आगे सीट मिले, तो मुझे ये बिल्कुल भी संकल्प नहीं था कि आगे आगे सीट मिले जो बाबा की दृष्टि पड़े। मैं सबसे लास्ट सीट, शायद 20 नंबर गेट होगा, बहुत पीछे, मेरे साथ एक और बहन भी थी, कुर्सी पर हम बैठे थे। और बाबा के आने का समय हुआ। दादी के तन में जैसे बाबा की प्रवेशता होती है, तो वो प्रवेशता हुई, जैसे बाबा दृष्टि देना शुरू करते थे। जैसे बाबा सबको दृष्टि देता है तो ऐसे लगता है कि दृष्टि बाबा की घूम घूम करके पूरा चक्कर लगा, जैसे सामने से डायमंड हॉल से स्टेज के सामने से सीधी जैसे बाबा की दृष्टि मुझ पर मुझ पर पड़ी।
एकदम लाइट प्रकाश, ऐसा प्रकाश बाबा की दृष्टि से वो मेरे ऊपर पड़ा, पूरा मतलब जैसे कि आंसुओं से भर गया। इतना अंदर से लगा कि ये मैं कहाँ पहुँच गई हूँ, आज मैं किसके सामने हूँ। तो वो जो प्रकाश मेरे ऊपर पड़ा, वो दृष्टि बाबा के सामने से जो लाइट मेरी दृष्टि में पड़ी, तो मुझे अंदर से जैसे मेरी आत्मिक जागृति हो गई, मतलब अंदर से आत्मा जैसे जाग गई। ऐसे लगा कि जैसे अंदर से जाग करके किसी ने कहा कि बस अब आज के बाद इस जीवन को सेवा में लगाना है, मुझे विश्वास हो गया है कि शिव बाबा आ चुके हैं। तो बस ये मेरे जीवन का जो लक्ष्य था कि अब मुझे सेवा करनी। बस उसके बाद कोई भी संकल्प नहीं आया, कोई मुझे कोई हिला सके या कोई मुझे बोले कि नहीं ऐसा होता है यहाँ पर वैसा होता, कुछ भी नहीं। बस वो दिन और आज दिन वहाँ से वापस आकर के फिर अपना जीवन पूरी तरह से समर्पित रूप से बाबा के घर में सेवाएं कर रही हूँ। और आज 20 सालों से अर्की सेवा केंद्र है, वहाँ पर जो है सेवा दे रही हूँ। और सेवाओं में बहुत सारे अनुभव है, बहुत सारी बातें दीदी से सीखने को मिली। तो दीदी ने कहा कि दो नाव में पैर नहीं रखना, एक नाव में पैर रखते हो तो जीवन सफल होता है। तो यही मैंने, ये जो मैं कहती थी कि भगवान को सिर्फ इसलिए याद नहीं किया जाता है कि दुख होता है, यहाँ आके मुझे ये पता चला कि भगवान को इसलिए भी याद किया जाता है कि परमात्मा आकर के हमारे अंदर छिपी हुई सुषुप्त शक्तियाँ जो हैं, आंतरिक शक्तियों को जागृत करता है। तो मुझे ये महसूस हुआ कि मेरे अंदर शायद वो जो छिपी हुई शक्तियाँ थी वो जागृत हो गई, और अब मैं चाहती हूँ कि ये सब शक्तियाँ अनेक आत्माओं के भी जागृत हो जाएं। तो उनके प्रति फिर ये संकल्प है सेवा का कि उनको भी बाबा का ये संदेश देना है। इस रीति से बाबा के जीवन में समर्पित रूप से सेवा कर रही हूँ। ओम शांति।